नमस्कार, न्यूज प्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की कुछ खास खबरों की ओर।
बारां में अपने पति की सुख समृद्धि, सौभाग्य और लंबी उम्र के लिए विवाहित महिलाओं द्वारा गुरुवार को निर्जला व्रत रखकर करवा चौथ मनाया गया। सुहागिन महिलाओं ने दिन भर निर्जल व्रत के बाद शाम को पूजा अर्चना कर चांद का दीदार किया एवं पति के हाथों से पानी पीकर व्रत खोला। सुहागिन महिलाओं ने बताया कि करवा चौथ का व्रत यह पूरे विधि विधान के साथ किया जाता है। पति की लंबी आयु के लिए सारा दिन उपवास रखकर देर शाम को सामूहिक रूप से माता करवा चौथ की पूजा अर्चना करने से मन को शांति मिलती है। देर शाम को नए परिधान पहनकर सोलह श्रृंगार कर गोबर से बनी माता करवा चौथ की मूर्ति का पूजन किया। करवा चौथ पर्व के चलते शहर के विभिन्न मंदिरों पर शाम के समय महिलाओं की भीड़ देखने को मिली, जहां महिलाओं ने माता करवा चौथ की पूजा की। वहीं इस आधुनिक युग में नित नई तकनीक एवं फैशन के बावजूद सुहागिनों ने करवा चौथ का आज भी मिट्टी से बने करवों का ही महत्व बना हुआ है। सुहागन की लंबी आयु के लिए सुहागिनों द्वारा मिट्टी से बने करवों से ही पूजा की जाती है।